Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं? आज के इस वीडियो हम लोग इस प्रश्न को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। यहाँ पे पूछ रहा है आपका, आपसे कि port और harbor दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं। ठीक है, port को हिंदी में बोलते हैं पत्तन और harbor को बोलते हैं पोताश्रय। तो पत्तन और पोताश्रय में क्या अंतर है या port या harbor में क्या डिफरेंसेस हैं, ये आपसे यहाँ पे पूछ रहा है। तो देखो, port और harbor दोनों ही हमारा कोस्टल एरिया से रिलेटेड है और इन दोनों ही जो हमारी port और harbor होती है, यहाँ पे शिप और कार्गो जो होती है वो डॉक करती है, यहाँ पे ठहरती है और गुड्स का अनलोडिंग और अनलोडिंग और अपलो और अपलोडिंग होता है। ठीक है, फिर भी दोनों में हमारा डिफरेंसेस है। और डिफरेंसेस क्या है यहाँ पे देख लेते हैं। port हमारी क्या होती है, port बड़ी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करती है। ठीक है, port हमारा देखो, port और harbor दोनों ही तो हमारे कोस्टल एरिया में होते हैं, लेकिन port क्या करती है, कॉमर्शियल जो फैसिलिटीज़ है वो हमारी प्रोवाइड करती है और यहाँ पे बड़े शिप डॉक करते हैं, लार्ज वेसल होते हैं और यहाँ पे इसके पास इतनी फैसिलिटीज़ होती हैं port के पास कि जो शिप होती हैं और लॉन्गर पीरियड के लिए यहाँ पे डॉक करते हैं। लेकिन harbor के पास इतनी ज़्यादा फैसिलिटीज़ नहीं होती है जितने port के पास होती है। ठीक है, harbor के पास क्या होती है फैसिलिटीज़, यहाँ पर डॉक तो करते हैं ये शॉर्ट पीरियड के लिए, और जो हमारी शिप डॉक करते हैं वो या तो फ्यूलिंग के लिए करते हैं, रिफ्यूलिंग के लिए करते हैं, या वेव या टाइड जब आते हैं तो उससे प्रोटेक्शन के लिए harbor में डॉक करते हैं। ठीक है, तो harbor के पास हमारी उतनी बड़ी फैसिलिटीज़ नहीं होती है जितनी port के पास होती है। ये हमारा पहला डिफरेंस हो गया। दूसरा डिफरेंस हो गया कि जो हमारी harbor है वो port का ही एक पार्ट भी हो सकता है। ठीक है, यानी कि बड़ी port होती है, यहाँ के छोटा सा एक एरिया जो है वो हमारी harbor होती है। यहाँ पे शिप आके रिफ्यूल करती है, अनलोडिंग लोडिंग नहीं होता है क्योंकि यहाँ पे फैसिलिटीज़ नहीं होती है। ठीक है, तो ये हमारी जो पोताश्रय है या जो harbor है वो port का पार्ट हो सकता है। तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि सारे जो port हैं वो harbor हैं ही, लेकिन सारे harbor जो हैं वो हमारी port नहीं हुए। ठीक है, तो ये हमारी तीसरी या चौथी हमारी डिफरेंसेस हो गए हैं। इसके अलावा port जो हमारे होती है उसके पास कॉमर्शियल फैसिलिटीज होती है, जैसे वेयर हाउसिंग होते हैं, फोर्क लिफ्ट होता है, लोडिंग और अनलोडिंग होता है। लेकिन harbor में ये सब फैसिलिटीज नहीं होती है। सिर्फ वहाँ पे शिप को डॉक या ठहराया जाता है और इमरजेंसी वाले जो चीज़ें होती हैं वो की जाती हैं।
इसके अलावा port के पास हमारा ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा होती है, port हमारा वेल कनेक्टेड होता है रोड से, हाईवे से, रेलवे से या एयरपोर्ट से। जबकि harbor क्या होता है, इतनी कनेक्टिविटी नहीं होती है जितना हमारा port में होता है। port साइज में बड़े होते हैं और कॉमर्शियली यहाँ पे यूज बिल्ड किए जाते हैं, जबकि harbor नेचुरली और आर्टिफिशियल दोनों होते हैं, लेकिन इतनी ज़्यादा कॉमर्शियली इस, इनको एक्सटेंसिव वे में यहाँ बिल्ड नहीं किया जाता है। ठीक है, तो इन जनरल आप देखोगे तो हमारी सभी port हमारी harbor हैं, बट harbor सभी harbor हमारी port नहीं है। तो एग्जाम्पल तो तौर पे देखेंगे तो मुंबई हमारा नेचुरल harbor भी है और सबसे लार्जेस्ट port भी है इंडिया में। तो देखो मुंबई port और harbor दोनों है। तो चेन्नई भी हमारा आर्टिफिशियल harbor है एज वेल एज port है, तो दोनों ही port और harbor दोनों है। तो ज़्यादा यहाँ पर डिफरेंस नहीं है, सिर्फ फैसिलिटीज़ साइज पे डिफरेंट है और कनेक्टिविटी पे डिफरेंसेस है harbor और port में। तो आज की इस वीडियो हम लोग क्या डिस्कस किए दोस्तों, पत्तन और पोताश्रय में अंतर को हम लोग यहाँ पे स्पष्ट किए। तो thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.